हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में। दोस्तों तो आप सभी के लिए जो बहुत ही बड़ा जो है गुड न्यूज़ इस वीडियो में है, M I U I twelve का जो है बहुत ही दिन के इंतज़ार के बाद फर्स्ट स्टेबल अपडेट जो है दो फ़ोन्स के लिए रोल आउट होना चालू हो गया है दोस्तों। तो यार ये दो फ़ोन्स कौन सा है, इंडिया के फ़ोन के लिए कब तक अपडेट आएगा, सारा इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो अगर आपके पास जो है कोई भी Xiaomi का या फिर Redmi का फ़ोन है तो ये वीडियो को जो है पूरा देखिएगा दोस्तों, सारा इन्फॉर्मेशन आपका काम में लगने वाला है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले यार ये मेरा चैनल है, इसमें जो है मैं एम I U I से रिलेटेड और टेक इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियोज़ बनाता हूँ। तो ज़रूर से यार अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ये लाल वाला बटन दबा के सब्सक्राइब कीजिएगा और बाजू में एक नोटिफिकेशन का बेल लगा इसे क्लिक करके नोटिफिकेशन टर्न ऑन ज़रूर से कर लीजिएगा दोस्तों। तो बात करें दोस्तों ये जो M I U I twelve का जो स्टेबल अपडेट है वो कौन कौन से फ़ोन के लिए आया है, तो मैं आपको सबसे पहले वो बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ऑफिशियल इनका TELEGRAM का जो अपडेट ट्रैकर है, तो यहाँ पे जो है पहला जो फ़ोन है उसका नाम है Redmi K twenty Pro और ये जो है चाइना में अपडेट आया है। और दूसरा फ़ोन का नाम है एम आई का नाइन्टी Pro Global। तो ये इंडिया के लिए कैसे गुड न्यूज़ हुआ मैं आपको समझा देता हूँ। तो जो भी अपडेट जो इंडिया में आता है वो पहले जो है चाइना में लॉन्च किया जाता है। तो, तो सपोज कर लीजिए अगर चाइना में आज अपडेट आता है तो इंडिया में जो है वो एक से लेकर तीन वीक के अंदर अंदर जो है इंडिया में भी सेम अपडेट रोल आउट किया जाता है दोस्तों। तो जैसे कि आपको दिख रहा है ये स्टेबल अपडेट है। वर्जन नंबर का अगर बात करते हैं तो twelve point zero point one point zero है और स्टेबल यहाँ पे लिखा गया है। One point two G B का जो यहाँ पे आपको अपडेट का साइज देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं क्लियरली सारा जो फीचर है M I U I twelve का वो यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है। नया सिस्टम एनिमेशंस, नया सिस्टम विजुअल्स। तो अगर आप जो है M I U I twelve update का इंतज़ार कर रहे हैं इंडिया के स्मार्टफोन्स के लिए कि यार इंडिया के स्मार्टफोन में कब तक आ जाएगा, तो यार मैंने जो है उसका सारा डिटेल्स आपने पुराने वीडियो में बोला है, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। या फिर अगर मैं आपको फिर से बता देता हूँ तो इंडिया में जो है बीटा टेस्टिंग चार फ़ोन्स के लिए चालू हो गया। तो वो चार फ़ोन्स का नाम आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं, Redmi Note eight Pro, Redmi Note seven Pro, Redmi Note seven और सेवन एस। और ये जो चारों फ़ोन है इनके लिए जो है M I U I twelve का अपडेट इंडिया में बहुत ही जल्दी आने वाला है। जुलाई का पंद्रह तारीख का पहले पहले तक तो जो ये चारों फ़ोन्स के लिए अपडेट आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको नहीं मिलता है तो ये स्टेबल अपडेट का आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो बीटा अपडेट है और मैं आपको बता देता हूँ कि इंडिया में सबसे पहले अभी बीटा अपडेट ही आने वाला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं M I U I India का ये ऑफिशियल पोस्ट है। तो अगर आप जो इंतजार करें M I U I twelve का, अगर आपके पास ये चारों फ़ोन है तो आप तो लकी हैं। लेकिन अगर आपके पास ये चार फ़ोन से कुछ दूसरा फ़ोन है जैसे कि Redmi Note five हो गया, सिक्स हो गया, सिक्स ए, एट ए, तो आपको जो थोड़ा सा ज़्यादा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो है चाइना में रोल आउट होना चालू हो गया है। तो जुलाई का लास्ट तक जो है हम लोग को इंडिया में भी रोल आउट होकर मिल जाएगा। तो पहले जो है सेकंड बैच का डिवाइसेस को जो है मेजर जो इंपॉर्टेंट डिवाइसेस है जैसे कि बजट रेंज का डिवाइसेस Redmi Note seven है, फिर जाके Redmi Note eight है, उनको पहले दिया जाएगा। उसके बाद जाके लोअर बजट कैटेगरी का डिवाइसेस को दिया जाएगा, जैसे कि एट ए हो गया, सेवन ए हो गया, Redmi eight, उसके बाद जाके Redmi six, इस तरह से जो आपको रोल आउट मिल जाएगा।
तो फिलहाल दोस्तों ये था सारा इन्फॉर्मेशन नया M I U I twelve का अपडेट से रिलेटेड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर सर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, और अभी तक आपने कमेंट नहीं किया तो यार नीचे एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। बाय बाय दोस्तों, इस वीडियो के लिए इतना ही। आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जरूर से वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ जो भी M I U I twelve का अपडेट का वेट कर रहे हैं। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।